आप सबको सवगत है 17 मार्च की इश्रवरदान में जहां परमपिता परमात्मा हमें सिखाते हैं कि कैसे हमें हर एक संकल्प में बिंदू लगाने ही बहुत जरूत है देखा है तो पास्ट के जो भूत कल के संकल्प होते हैं उसमें कुछ अच्छी चीज़ें मेमरीज होती हैं अगर हमें याद आती है तो वो अच्छी बात है लेकर अगर उसमें हमें महों याद आता है तो ठीक नहीं है उसी तरीके सेगर हमें कुछ ऐसे शान याद आते हैं जिसमें किसीने हमें दुख दिया हो, कुछ बूला हो, हमारे सथ कुछ जात्ती करी हो कुछ हमारा धन, संपत्ती, तन, मन, धन या समध्धों में उन्होंने चोट पहुचाई हो तो इसको बार बार याद करना और फुल स्टॉप ना लगाना फिर भी क्या होता है, दुख दो होता ही है तो इसलिए परमात्मा आज इस फुल स्टॉप या बिंदू या प्रकाश या डॉट के बारे में आज इस सिखा रहे हैं इस प्रेजन्ट के हिसाब से बनता चाहें तो परमात्मा कहते हैं बिंदू की मात्रा के महत्व को जान बीती को बिंदी बीती बातों को बिंदी लगाने वाले सहज योगी कि अगर पासी बाता में घर हम रहान करेंगे परमार्त्मा की याद में कभ रहाये यसलिए बिंदी लग दर वह बहुत है और ऐसटी प्रैक्टिस करनी बहुत जरोता है ब्रेक लगाना परकाना नियुद 8वी नहीं आता है पना ही कि आगे वाली गाड़ी करें स्फेड में हम की तिस सीब बेर हैं। तो ब्रेक लगाया हो सबस्केश कर दादीडिया हो कि पीछे वाली गाड़ी निया के ठोक दिया। कभी अच्छा ना frazier तया तरो त्रोड आस्टे अच्छा नी कि मेरे जो भावना है उन भावनाओं में फुल स्टॉप कब लगता है क्या सोचने से यह हर एक की गाड़ी आत्मा रुपी गाड़ी की अपनी ब्रेक है कि इस दिए परमादर कहते हैं सब्से सरल मात्र बिंदी के बाप दादा बाप बीदी है देखिया आप प्रकाश बिंदी बाप बाप जादा सर्फ बिंदी का हिसाब बताते हैं सारे शरीर का हिसाब क्यों बताएंगे वह सोयं भी बिंदू रूप बनो खुद भी बिंदू रूप मैं आत्मा हूं प्रकाश हूं मेरा कुछ भी नहीं ना शरीर मेरा है ना शरी के संबंधी मेरे हैं जिनके उपर नाम और प्राप्तियां और प्रॉपर्टी के पेपर्स और ये सारे धन्संपति ये कुछ भी मेरा नहीं है इधर तक सोच जानी चाहिए तभी बिंदी लगेगी नहीं तो किया हाई क्या हो गया हाई किसने ले दिया हाई मेरा वो था यह तो मेरी चीज है इसलिए पर्मतों कहते हैं तक कि हमारे अंदर अभिमान अहंकार और इन सिक्योरिटी जमें मेरा कुछ भीनैस सब कुछ थ तेरह तेरह तब जाकि बिंदी लगेगे तो नहीं लगेगी स्वें भी बिंदू रूप बनो याद भी बिंदू पहलों कि यहाद को किवे बिंदू सें आत्मा मैं ना मान बेटा ना बहाइ, नहीं तो मेरा कौन जब धर्टी की कोई चीज मेरे नहीं है 먹rel यहां पर ट्रस्टी हूं भगवान के घर को सब्सक्के हैं वहां सब्सक्राइब आफ है। सहां अधरा मक्या नहीं की संपत्ति में यहीं स समप्ति निया अब याद आएगा मैं को फिर कौन याद आएगा अच्छा यह सब कुछ किसका है उसका है अब कौन किसको याद तरो बिंदी बन करके याद भी बिंदू को करो और ड्रामा के हर द्रिष्ट को जानने करने के बाद बिंदू की मात्रा लगा दो सब दृश्य को जानने करने के बाद बिंदू की मात्रा लगा दो, जान लिया, यह होना है, कल लिएए ऐसा कलिक में हो नहीं है, आज बाज यह होना है। सबकुछ अच्छा होगा लेकिन जो भी और रहा अच्छा ह हो रहा है हिसाब कितब चुकतो हो रहा है। इस बिंदू की मात्रा के महत्व को जान बीती को बिंदी लगा तो जो बीती बाते हैं के लगा तो बिंदी लगा तो उसने ऐसे बोला उसने ऐसे किया था दस साल पहले ये किया उसने 15 साल पहले ये से किया ये सारे चीज़े भूलो परमात्मा कहते हैं उन आत्मा के संसकार है वो उनकी बिंदी, अपने संसकार मेरी बिंदी, मुझे उनकी जैसा नहीं बनना है, मुझे परमात्मा का बच्चा बनना है, तो मेरे संसकार बिल्कुल मीठेश और बहुत ही पवित्र होने चाहिए, क्योंकि वो जो करेंगे उनका हिसा परमात्मा लेंगे, मैं जो करूँगा वैसे भी अब बिंदी बन घर जाना है, अब सब को छोड़ करना है। मेरे बहुंत ने से कर रहे मेरे पिटा जीने से बूल दिया मेरी अपनी वाइव ने मुझे ऐसे segurança यह सब बाते चोटी-चोटी बाते हैं, इस से उपर उठना है, उपर राम, इन बातों से उपर, क्योंकि राम उपर है, उपर राम को याद करना है, तो इन से उपर उठने बातों से, ये चोटी-चोटी बाते हैं, इन में रमन करना नहीं है, जो रमन करते हैं, वो शूदर बनते हैं, और भी अब बिंदी बन घर जाना है वापस घान घर जाने तो कैसा करें अब जब नाटक खतम हो रहा है तो और जिए घर में जब घर में सब बिंदू हमें तुरूप में रहतें जहां उपर regular हैं ने के सब्सकार सब आइंista आपे रहा आप रहे वह पर बैन कॉन पते कौन बच्टा कर पच्ची कौन पंजी निए वो सारा नाटक सिर्फ यहां चब रहा होता है इसलिए परमदब कहे रहे हैं कि अगर तुम्हें वापस जाना है तो अपने इस पार्ट को अपने ये एक्टिंग को चेंज करो क्योंकि अब वापस जाने के समय पे कोई भाई नी कोई बहन नी कोई बंदो नी मुवी खतम होने समंद अपने काठते जा काठते मतलब यह नि किस लोगों के साथ समंदी खरापात जो नी काठ ना मतलब करमेर कोई भाई नी को एक निकुम्हरा पति ने उन सब आत्मों को में ख्याल रखते हुए उनसे कुछ भी मुझे इच्छा नहीं और पति ने ऐसा नहीं किया मेरे थ नहीं किया, मेरे भाईने मिरे ख्याल ने रिक्ठा, मेरे डेढ़ने मेरे पूछा नहीं, यह चीजा काटो के तौझ ज़र बंधन छूटेंगे, हलकी होंगे, और कौन हियाद आयका परमात्मा ? लीट अगर दुखी होगे, इसने परमात्म का वियाद आएगा फिर सहज योग नहीं होगा फिर मुश्किल वाला योग यह सारी चीजा को परमात्मा सिखाते हैं ब्रहमकुमारी समया करके आप भी अपने शेर में जाकर के सीख सकते हैं टाइप करें गुगल पर ब्रहमकुमारी सेंटर इन मैंसिटी और मैंने कीजिए और मुश्किन दिए और मुश्किन है